हेलो फ्रेंज बरनाला फूर्ण में आपका स्वागत है आज हमने तर्भूज खाकर हम छिलके फैंक देते हैं छिलके की सबजी बनाई है जो के बहुत ही स्वाद बनी है आप भी जरूर इसी तरह से एक वार ट्राइ करिएगा वीडियो को एंट तक तिक्किएगा लाइक और शेयर करिएगा अगर चैनल पर नहीं है तो प्लीज सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा सबजी बनाने के लिए हमने तर्भूज के छिलके उपर से जो ग्रीन पार्ट है इसका भो हटा देंगे सारा छिल लेंगे और इसे बरीक बरीक बाढ़ियां कट कर लेंगे सारा हमने ऐसे छील लिया है अब हम इसे बरीक बरीक जैसा आप चाहें बरीक बरीक कट कर लेंगे अब हम बनाएंगे तड़का इसका तेल में ही जे सबजी जादा अच्छी बनती है कडाही में हमने तेल डाल लिया है थोड़ा हमने जीरा और जमैन डाल दिया है इसको चटकने देंगे इसमें थोड़ी पांचार कली लसन की बरीक बरीक काट कर डाल दी है दो हरी मिर्च ब्रेक ब्रेक कट करके डाल दी है और दो बड़े प्याज हमने चौप करके डाल दी है इसको हम ब्राउन होने तक पकाएंगे दिखिए प्याज है जो हमारे पक रहे हैं अब हम इसमें डालेंगे दो बड़े कटेगुए टमाटर इस मसाले को अच्छी तरह से पकाएंगे इसमें हम डालेंगे अब मसाले इसमें स्वाद उंसार नमक, मिर्च, मसाला और हल्दी पाउदर मसाला और हल्दी, मिर्ची और स्वाद के उंसार नमक थोड़ी हम इसमें दो चमच चिन्नी के डालेंगे इसमें जो खटा मिठा स्वाद है बो आजाएगा और इसमें जो काट के रखी हैं हमने तरूज बो डाल देंगे, मसाला हमारा भून चुका है इसमें पानी बगएरा कुछ नहीं डालेंगे इसको ढख कर सुखा ही बनाएंगे हमने थोड़ा कड़ी लीव सुखा कर रखा है वो इसमें डाल दिया है इसको ढख कर 15 मिंट के लिए पकाएंगे 15 मिंट हमें हो गए हैं इसे ढखे हुए अब कोल के देख लेते हैं सबची है जो हमारी बिल कुल रेडी हो गई है बहुत टेस्टी बनी है देखिए इसमें हम थोड़ा धनिया से गानिश कर लेंगे सर्विंग के लिए रेडी है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद अब करते हैं